अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास Cartesian Co-ordinate System, ठीक है, बहुत ईजी सा कॉन्सेप्ट है ये भी। In common life we use the reference points east west north south for the determination of position of object. कहते हैं कि नॉर्मली लाइफ में हम <clears throat> अगर हमें डायरेक्शन बतानी होती है, पोजीशन बतानी होती है, हम ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कह देते हैं। But for the graphical representation of vector, अगर वेक्टर को आपको ग्राफिकल रिप्रेजेंट करना है, यानी कि अगर पिक्चर फॉर्म में बनाकर रिप्रेजेंट करना है, ठीक है, we use Cartesian Co-ordinate System, तो फिर हम Cartesian Co-ordinate System इस्तेमाल करते हैं। बेसिकली इसमें होता क्या है, which consist of two straight lines, ठीक है, इसमें दो स्ट्रेट लाइंस होती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, which are perpendicular to each other, ठीक है, ये दोनों स्ट्रेट लाइंस एक दूसरे के बिल्कुल क्या होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं, 90 डिग्री पर होती हैं, ठीक है, चारों तरफ से 90 डिग्री बन रहा होता है, ठीक है। It is known as plane rectangular coordinate system, ठीक है, ये प्लेन रेक्टेंगुलर Co-ordinate System या Cartesian Co-ordinate System कहलाता है। The horizontal line is known as X axis, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये क्या कहलाती है, ये एक्स एक्सिस कहलाती है। And the vertical line is known as Y axis, और ये जो वर्टिकल लाइन है ये क्या कहलाती है, वाई एक्सिस कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं, the point of intersection of these two lines is known as origin O, ठीक है, जहाँ पर ये दोनों लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, ठीक है, ये पॉइंट, ये जो पॉइंट है जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, ये पॉइंट, ये पॉइंट क्या कहलाता है, ये पॉइंट कहलाता है ओरिजिन ओ, ठीक है। फिर उसके बाद देखो, positive X axis is taken the right and negative X axis is taken to the left, ठीक है। अब ये जो एक्स एक्सिस है ये दो तरफ है, ठीक है, एक जो राइट साइड पर जा रहे हो पॉजिटिव एक्स एक्सिस लेते हैं हम, एक जो लेफ्ट साइड पर जा रहे हैं नेगेटिव एक्स एक्सिस लेते हैं, ठीक है। <coughs> ये नेगेटिव एक्स एक्सिस, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ठीक है। Similarly positive Y axis is taken upward, upward जो है पॉजिटिव वाई लिया जाता है, डाउनवर्ड जो है नेगेटिव वाई लिया जाता है, ठीक है। अच्छा ये हो गया। फिर उसके बाद देखो, in Cartesian Co-ordinate System, Cartesian Co-ordinate System में देयर आर फोर क्वाड्रेंट्स, चार क्वाड्रेंट्स होते हैं। Vector can be drawn in any one of them according to angle made by the given vector with X axis, ठीक है। इन चारों में से किसी भी क्वाड्रेंट में वेक्टर को ड्रॉ किया जा सकता है, ठीक है, एंगल्स की मदद से, एक्स एक्सिस से वो जितना एंगल बना रहा है उस एंगल की मदद से। फॉर एग्जांपल आ जाओ जल्दी से, ये चार क्वाड्रेंट्स होते हैं, ठीक है, <clears throat> क्वाड्रेंट 1 2 3 4, ठीक है। ये जो चार क्वाड्रेंट्स हैं एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं, ठीक है। क्लॉक ऐसे चल रही होती है ना, ये किस तरह मूव कर रहे हैं, ये एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं इस तरह, ठीक है। देखो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट है, फोर्थ क्वाड्रेंट है, ठीक है। अब एंगल के ऊपर डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल एंगल अगर है 20 डिग्री, ठीक है, तो ये 20 डिग्री इस तरह से ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद एंगल है 60 डिग्री इस तरह ड्रॉ हो गया, फिर एंगल है 90 डिग्री इस तरह ड्रॉ हो गया, फिर एंगल है 120 डिग्री इस तरह ड्रॉ हो गया, 180 डिग्री इस तरह ड्रॉ हो गया, ठीक है। तो ये एंगल के ऊपर डिपेंड करता है। फिर 180 से ज़्यादा अगर 191, अ, फॉर एग्जांपल 200 डिग्री इस तरह ड्रॉ हो गया, ठीक है। तो ये, ये टोटल कितने होते हैं, टोटल 360 डिग्रीज होते हैं, ठीक है। तो एंगल पर डिपेंड करते हुए हम किसी भी क्वाड्रेंट में जो है आपका वेक्टर बना सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी देखो, फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव एक्स है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है ना, इसमें पॉजिटिव एक्स है और पॉजिटिव वाई है। सेकंड क्वाड्रेंट में देखो एक्स नेगेटिव है लेकिन।